नमस्कार, तो आज हम डिस्कस करेंगे important HIMACHAL PRADESH GK question. सभी question exam point of view से इंपॉर्टेंट हैं। वीडियो के लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन भी पूछूंगा जिसका आंसर आपको नीचे कमेंट बॉक्स में बताना है। इसके अलावा आप याद रखिए कि इस वीडियो की पीडीएफ फाइल और प्रीवियस वीडियो की पीडीएफ फाइल आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। आप हमें टेलीग्राम पर ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम के अलावा आप हमें Instagram और facebook पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। इन सब पर आपको इंपॉर्टेंट जानकारी हम टाइम टू टाइम देते रहते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो का फर्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर वन है, during COVID nineteen a website called Tokri is created in which district to provide essential product. देखिए, कोविड नाइन्टीन के दौरान घर सामान पहुंचाने के लिए टोकरी नाम से एक वेबसाइट किस जिले में तैयार की गई है? देखो, ये टोकरी नाम वेबसाइट जो है तैयार की गई है कहाँ पर? डिस्ट्रिक्ट मंडी में। ऑप्शन ए जो है वो बिल्कुल सही आंसर है। देखो, डिस्ट्रिक्ट मंडी के व्यापार मंडल ने जो है ये डिसाइड किया है कि उन्होंने एक वेबसाइट लॉन्च की थी जिस, जिसका नाम टोकरी उन्होंने रखा था। इसमें इन्होंने कहा था कि लोगों को जो है वो घर बाजार जाने की ज़रूरत नहीं है, लोगों को जो भी चीज़ चाहिए वो उनको घर में बैठे बैठे मिल जाएगी। इसलिए इन्होंने ये टोकरी वेबसाइट लॉन्च की थी। इसके लिए कुछ नंबर भी दिए हुए हैं। ये number exam point of view से इम्पोर्टेंट नहीं है, इसलिए इनको हम डिस्कस नहीं करेंगे। तो ये बेसिक्स आप इस वेबसाइट के बारे में याद रखिए, आपकी टोकरी वेबसाइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, estimate per capita income of HIMACHAL PRADESH during 2018 and 19 was. अब ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर 2018-19 की आपसे पूछी गई है प्रति व्यक्ति आय HIMACHAL PRADESH की कितनी अनुमानित थी। अगर 2018-19 की आपसे पूछी गई है तो इस क्वेश्चन का सही आंसर जो है वो है option D, one lakh eighty three thousand one hundred eight. देखो, ये 2018-19 की है। अगर इस तरह के क्वेश्चन आपको exam में आते हैं, अगर आप करेक्टली श्योर हैं कि ये अमाउंट हो सकता है तभी आप इस तरह के क्वेश्चन को टिक करें, अदरवाइज रिस्की काम होता है थोड़ा सा। अब देखो 2018-19 की तो आपको पता चल गया। अगर 2019-20 की आप ज्ञात करेंगे तो 2019-20 की है one lakh ninety five thousand two hundred fifty five. ये आप याद रखिए, ये 2018-19 की और 2019-20 की, ये दोनों ही इंपॉर्टेंट हैं। हाँ, अगर इन दोनों को कंपेयर किया जाए तो 6.6% इंक्रीज जो है वो 2019-20 में देखने को मिला है। ये चीज़ भी आपने याद रखनी है। बाकी इकोनॉमिक सर्वे में तो हमने डिस्कस किया ही था ये सब, एक बार फिर से आपने रिवाइज कर लिया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the Saint Bede's College where there was a tradition of being taught by nuns was founded in which year. देखो देखो सेंट बीट्स कॉलेज जो है यहाँ पर एक ट्रेंड था कि नन नन के द्वारा जो जो ये है शिक्षा प्राप्त करवाई जाएगी। तो ये महाविद्यालय इसकी स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो ये सेंट बीट्स कॉलेज जो है पहले याद रखिएगा कि डिस्ट्रिक्ट शिमला में स्थित है और ये गर्ल्स के लिए है, वुमेन्स के लिए ये कॉलेज है। इसकी स्थापना 1904 में हुई थी। ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर है। 1904 में इसकी स्थापना हुई थी। अब इस कॉलेज कॉलेज के बारे में कुछ जान लेते हैं। तो इस कॉलेज में जो था वो जितने भी राजा लोग थे उन उनकी जो बेटियां थी उनको यहाँ पर शिक्षा दी जाती थी। इसके अलावा जो अंग्रेज़ थे उनकी बेटियों को भी, उनकी बच्चियों को भी यहीं पर शिक्षा दी जाती थी। ये तो हो गया इस कॉलेज के बारे में। अब ये देखिए एक काफ़ी पुराना कॉलेज है हिमाचल प्रदेश का। इसके बाद कुछ कॉलेजों की स्थापना हुई है जो आपको पता होना चाहिए। तो देखिए जो मंडी का राजकीय महाविद्यालय है उसकी स्थापना हुई थी 1948 में और 1956 में जो था वो धर्मशाला का जो कॉलेज है, धर्मशाला राजकीय महाविद्यालय, उसकी स्थापना हुई थी। और धर्मशाला के बाद अगर आप डिस्ट्रिक्ट चंबा की बात करेंगे तो डिस्ट्रिक्ट चंबा का जो कॉलेज है राजकीय महाविद्यालय, उसकी स्थापना 1958 में हुई थी। और 1958 के बाद डिस्ट्रिक्ट सोलन में 1959 में जो था वो राजकीय महाविद्यालय की स्थापना हुई थी। एक तो आपको सेंट बीट्स याद रखना है। इसके बाद आप मंडी की तरफ चले जाइए तो मंडी का जो था वो 1948 में हुआ था। मंडी के बाद आप चले जाइए धर्मशाला, तो धर्मशाला का जो था वो 1956 में हुआ था। धर्मशाला के बाद आप डिस्ट्रिक्ट चंबा की ओर चले जाइए तो डिस्ट्रिक्ट चंबा का 1958 में हुआ था। और डिस्ट्रिक्ट चंबा के बाद आप डिस्ट्रिक्ट सोलन की ओर चले जाइए तो डिस्ट्रिक्ट सोलन का 1959 में हुआ था। तो ये सब आपको याद रखने हैं, सीक्वेंस में याद रखेंगे तो जल्दी याद रहेंगे। ये सब बेसिक सी चीज़ें हैं, इनको याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा? नेक्स्ट क्वेश्चन है in which year was the agitations by farmers in Kunihar. तो कुनिहार में किसानों द्वारा किस वर्ष आंदोलन किया गया था? इसे कुनिहार किसान आंदोलन भी कहते हैं। तो कुनिहार किसान आंदोलन जो था वो कब हुआ था? ये हुआ था 1920 में। ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर है। 1920 में ये कुनिहार किसान आंदोलन हुआ था। अच्छा, ये तो कुनिहार किसान आंदोलन है, परंतु एक कुनिहार प्रजामंडल भी है। तो कुनिहार प्रजामंडल की स्थापना 1939 में हुई थी। ये भी आप याद रखिए, 1939 में कुनिहार प्रजामंडल की स्थापना हुई थी। देखो पहले के टाइम में क्या था कि ये किसान आंदोलन जो होते थे ये क्यों होते थे? ये इसलिए होते थे क्योंकि राजा लोग जो थे, या तो राजा लोग या तो उनके जो मंत्री या वजीर होते थे वो लोग क्या करते थे, वो लोग जनता के कि किसानों ने क्या किया, किसानों ने पहले अपनी मांगें रखी कि ये सब बंद किया जाए। अगर बंद नहीं किया जाए तो वो लोग झोंपड़ी के अंदर खुद को आग लगाकर जो था वो जला लेते थे। और उस आंदोलन को क्या कहा गया, उस तरह के आंदोलन को नाम दे दिया गया झुग्गा आंदोलन, क्योंकि उन्होंने झुग्गी के अंदर अपने आप को आग लगा ली थी। तो ये आंदोलन बिलासपुर में हुआ।
तो ये तो हमने बेसिक सी जानकारी प्राप्त की। मंडी में भी एक बार किसान आंदोलन हुआ था। तो मंडी में जो था वो 1909 ईस्वी में किसान आंदोलन हुआ था। ये मंडी का जो किसान आंदोलन था उस टाइम के राजा राजा भवानी सेन जो थे इनके कार्यकाल के दौरान हुआ था। तो ये दो तीन आंदोलन आप याद रखिएगा, कुनिहार किसान आंदोलन, कुनिहार प्रजामंडल, मंडी का जो किसान आंदोलन था ये याद रखिए। और ये सब बेसिक बेसिक चीज़ें हैं, यही याद रखिए। और अगर आपको और अच्छे से डिस्कस करना है या रिवाइज करना है तो ये देखो ये आंदोलन दिए गए हैं। नालागढ़ आंदोलन 1877 में, भागल विद्रोह 1905 में, डोडरा कवार में विद्रोह हुआ था 1906 में, कुनिहार किसान सभा का आंदोलन जो था वो 1920 में हुआ था, चंबा सेवक संघ की स्थापना 1936 में हुई थी, धामी प्रेम प्रचारिणी सभा 1937 में, भागल प्रजामंडल 1938 में और कुनिहार प्रजामंडल 1939 में। अगर आपको रिवाइज करना है तो आप यहाँ से रिवाइज कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हमारा क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन है where is biotechnology park located in Solan. District Solan में जैव प्रौद्योगिकी पार्क जो है वो कहाँ पर स्थित है? डिस्ट्रिक्ट सोलन के आदूवाल में, ऑप्शन सी सही आंसर है। आदूवाल में जो है वो जैव प्रौद्योगिकी पार्क स्थित है। अब इस जैव प्रौद्योगिकी पार्क के बारे में जानेंगे। देखो ये जो जैव प्रौद्योगिकी पार्क डिस्ट्रिक्ट सोलन के आदूवाल में था, इसकी स्थापना 2011 में हुई थी। 2011 में 200 करोड़ रुपए की, दो सौ, दो सौ करोड़ रुपया जो था वो आदूवाल गांव को दिया गया था और यहाँ पर जैव प्रौद्योगिकी फार्म या पार्क स्थापित करने की बात जो थी वो कही गई थी। ये बेसिक से आप यहाँ से जानकारी याद रखिए। इसके, इससे पहले भी हमने कुछ क्वेश्चन डिस्कस किए हैं। तो हिमाचल का पहला इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी पार्क वाकना घाट में स्थित है और अभी कैबिनेट ने जो है वो सेंटर ऑफ एक्सीलेंस स्थापित करने के लिए वाकना घाट में बात कही है। एशियन डेवलपमेंट बैंक फंडेड ये होगा। तो ये सब चीज़ें आप याद रखिए। अच्छा देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन है during the tenure of which king people, people did, यहाँ पर है people did begin to settle in Kiarda Dun valley. तो किस राजा के कार्यकाल के दौरान जो था वो क्यारदादून घाटी में लोगों ने बसना शुरू किया था। यहाँ पर देखो थोड़ा सा गैप पड़ गया है। तो ये बसना जो था ये कब शुरू किया गया था? ये शुरू किया गया था राजा शमशेर प्रकाश के कार्यकाल के दौरान। ऑप्शन बी जो है वो सही आंसर है। पहले याद रखिए क्यारदादून घाटी कहाँ पर है। क्यारदादून घाटी जो है वो डिस्ट्रिक्ट सिरमौर में स्थित है और राजा शमशेर प्रकाश के कार्यकाल के दौरान यहाँ पर लोगों ने बसना शुरू कर दिया था। ये जो राजा शमशेर प्रकाश थे इनका कार्यकाल 1856 से में स्टार्ट हुआ था और 1898 तक इनका कार्यकाल चला था। एक तो आप ये चीज़ याद रखिए। दूसरी चीज़ आप यहाँ से क्या याद रखेंगे कि अठारह सौ सत्तावन का जो विद्रोह हुआ था वो इन्हीं के कार्यकाल के दौरान हुआ था। और राजा शमशेर प्रकाश के कार्यकाल के दौरान जो था वो 1875 में जो था वो नाहन फाउंड्री की स्थापना की गई।
1867 में जो था वो रानीताल बाग की स्थापना की गई और 1868 में जो था वो नाहन में म्युनिसिपल कमेटी की स्थापना की गई। और 1885 में जो था, 1885 में लॉर्ड डफरिन जब आए थे तब ये वहाँ के राजा थे। और 1878 में जो था वो शमशेर प्रकाश ने लॉर्ड रिपन के नाहन प्रवास की स्मृति को जो था वो लिटन मेमोरियल नाम बनवाया था। वहाँ पर लिटन मेमोरियल भी इनके द्वारा ही नाहन में बनवाया गया। कई बार पूछा गया है exam में कि लिटन मेमो लिटन मेमोरियल कहाँ पर है, तो लिटन मेमोरियल जो है वो कहाँ पर है, सिरमौर में स्थित है। तो ये आप बेसिक बेसिक चीज़ें याद रखिए राजा शमशेर प्रकाश के बारे में। इन्होंने Nahan foundry, Ranital Bagh, municipal committee, Lord Dufferin के कार्यकाल के दौरान आए और लिटन मेमोरियल भी इन्होंने बनवाया। तो ये बेसिक बेसिक चीज़ें यहाँ से आपको याद रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, which of the following monastery was constructed by Lama Sarja Rinchen. Ram Ram Lama Sarja Rinchen द्वारा निम्नलिखित मोनेस्ट्री का निर्माण किया गया है। तो कौन सी मोनेस्ट्री है जिसका निर्माण इन्होंने करवाया है? यह है ऑप्शन बी तायल गुम्पा। तायल गुम्पा का निर्माण इनके द्वारा करवाया गया है। देखो इसको तायुल गुम्पा भी कहा जाता है। ये गोम्पा जो है वो सेवनटीन्थ सेंचुरी में बना था, ये याद रखिए सेवनटीन सेंचुरी में लामा सारजा रिनचेन के द्वारा ये बनवाया गया था। इसके अलावा इससे पहले भी हम एक मोनेस्ट्री जो है वो पढ़ चुके हैं। वो कौन सी मोनेस्ट्री थी? वो थी गुरु घंटाल मोनेस्ट्री। तो गुरु घंटाल मोनेस्ट्री जो है वो कौन से विलेज के समीप स्थित है लाहौल स्पीति में? ये तुपचलिंग विलेज है, एक तुपचलिंग विलेज चंद्रभागा नदी के किनारे, तो वहाँ पर ये गुरु घंटाल गोम्पा स्थित है, ये हमने पढ़ा था। और एक और चीज़ याद रखिए, जो ढंकर मोनेस्ट्री है, ढंकर मोनेस्ट्री का फीचर है ध्याना बुद्धा। ध्याना बुद्धा की मूर्ति वहाँ पर है ढंकर मोनेस्ट्री में। ताबो मोनेस्ट्री आपको पता है काफ़ी पुरानी मोनेस्ट्री है। तो ताबो मोनेस्ट्री के जो है वो एक हज़ार वर्ष पूरा हो गया है इसका, ये याद रखिएगा एक हज़ार वर्ष। 1996 में इसने एक हज़ार वर्ष पूरा कर लिया था। उसका मतलब ये हुआ कि ये मोनेस्ट्री जो थी ये 1996 एडी में बनी थी, तभी इसने एक हज़ार वर्ष पूरा किया। तो ये आप याद रखिए ताबो मोनेस्ट्री के बारे में। तो आज हमने कौन कौन सी मोनेस्ट्रीज पढ़ी? देखो ताबो मोनेस्ट्री हमने पढ़ी, एक तायूल मोनेस्ट्री हमने पढ़ी, गुरु घंटाल मोनेस्ट्री हमने पढ़ी और ढंकर गोम्पे के बारे में हमने जाना। ये चीज़ें आपको याद रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, at where in Mandi district is established unit of poultry feed. Mandi जिले में कहाँ पर मुर्गी के चारे बनाने की इकाई स्थापित की गई है? देखो डिस्ट्रिक्ट मंडी में कहाँ पर है ये मुर्गी का चारा बनाने वाली इकाई? ये भंगरोटू में स्थित है। ऑप्शन डी जो है वो सही से है। ऑप्शन डी भंगरोटू बिल्कुल सही आंसर है। देखो मंडी के बारे में आपको इस तरह की जानकारी पता होनी चाहिए। डिस्ट्रिक्ट मंडी में जो है वो जर्सी गाय, जर्सी गायों का जो प्रजनन केंद्र होता है वो भी स्थित है। ये डिस्ट्रिक्ट मंडी के कमंड में स्थित है और करसोग में स्थित है।
डिस्ट्रिक्ट मंडी में जो है वो एचपीएमसी के द्वारा सेब प्रसंस्करण इकाई भी स्थापित की गई है। तो डिस्ट्रिक्ट मंडी के जरोल में ये स्थापित की गई है। डिस्ट्रिक्ट मंडी के चौंतड़ा में जो है एक पोल्ट्री फार्म भी स्थापित किया गया है। डिस्ट्रिक्ट मंडी में भेड़ प्रजनन केंद्र भी स्थित है। तो डिस्ट्रिक्ट मंडी के नगवाई में ये भेड़ प्रजनन केंद्र स्थित है। और देखो डिस्ट्रिक्ट मंडी के बारे में कल मैंने आपको बताया था कौन सी परियोजना हो गई, वो सानन परियोजना के बारे में मैंने आपको एक अलग से वीडियो बनाई थी सानन और उहल परियोजना के बारे में। तो उस वीडियो को आप देख लें, वहाँ से भी आपके सानन परियोजना के बारे में काफ़ी कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएंगे। इतना आप याद रखें। कहाँ पर एचपीएमसी के द्वारा सेब प्रसंस्करण इकाई स्थापित की गई है, जर्सी गायों का जो प्रजनन केंद्र है वो कहाँ पर है, पोल्ट्री फार्म कहाँ पर है, भेड़ प्रजनन केंद्र कहाँ पर है, और एक हमने आज डिस्कस किया कि मुर्गी के चारा बनाने की इकाई कहाँ पर स्थापित की गई है। इन सब क्वेश्चंस को आप पढ़ने की जरूरत नहीं है ज़्यादा, बस इन क्वेश्चंस को आप रिवाइज करेंगे तो ये याद हो जाएंगे आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है छुबा बंजंग किंगर और टाइप ऑफ। छुबा बंजंग किंगर किसके प्रकार है? देखो छुबा बंजंग किंगर ये जो है ये ड्रेस के टाइप है। ऑप्शन बी जो है वो बिल्कुल सही आंसर है आपके पास यहाँ पर, ड्रेस की ये टाइप है। देखो ये छुबा बंजंग किंगर जो है ये खम्पा लोग जो होते हैं ना उनका ये ड्रेसिंग स्टाइल है। तो अब खम्पाओं के बारे में आपको पता होना चाहिए। देखो खम्पा जो है वो उनको अलग अलग क्षेत्र में अलग अलग नाम से जाना जाता है। तो उन उत्तरांचल के जो खम्पा हैं उनको शाह खम्पा कहा जाता है। स्पीति के जो खम्पा हैं उनको पित्ती खम्पा कहा जाता है। किन्नौर के जो खम्पा हैं उनको कुन्नू खम्पा कहा जाता है। और कुल्लू के जो खम्पा हैं उनको नियोंदी खम्पा कहते हैं। और चंबा के जो खम्पा हैं उनको थावा खम्पा कहते हैं। और लाहौल के जो खम्पा हैं उनको धारजा खम्पा कहते हैं। और एक नज़र आप यहाँ पर भी डाल लो, पित्ती खम्पा वो होते हैं जो स्पीति में रहते हैं परंतु खाना बदोश होते हैं। गरजा खम्पा वो लाहौल के मूल निवासी होते हैं परंतु ये भी खाना बदोश होते हैं। नेखोर खम्पा तिब्बती खम्पा होते हैं, ये तीर्थ यात्री तीर्थ यात्रा के लिए भारत में आए होते हैं। और खुन्नू खम्पा जो है वो रामपुर बुशहर में रहने वाले खम्पाओं को कहा जाता है। इसके अलावा अगर आपको और जानकारी चाहिए तो आप यहाँ पर इनका मैरिज स्टाइल देख सकते हैं। फख्तून और जाओ छाओ छे, जाओ छाओ छे जो है वो डाइवोर्स का टाइप है और फख्तून जो है ये मैरिज का टाइप है। ये इनके मैरिज के टाइप है। लाहौल और स्पीति का भी यहाँ पर दिया हुआ है। अगर आप चाहें तो वीडियो को पॉज करके इन सबको रिवाइज कर सकते हैं। Next question, hybrid four, hybrid four है ये, हाइब्रिड फोर किसकी किस्म है? तो हाइब्रिड फोर जो है वो मशरूम की वैरायटी है। ऑप्शन बी सही आंसर है। अब मशरूम की बात हुई है, तो मशरूम के बारे में मैंने आपको पहले ही बताया था, गिरिराज की जो एडिशन हुई थी उसमें मैंने हम डिस्कस किया था आप लोगों के साथ कि देखो HIMACHAL PRADESH सरकार के द्वारा जो है वो खुम्ब कार्यक्रम चलाया गया था। एक खुम्ब कार्यक्रम जो है वो मशरूम की खेती के रिलेटेड है। और भी अगर आप मशरूम की कल्टीवेशन के बारे में जानेंगे तो देखो मशरूम की कल्टीवेशन जो थी वो साइंटिफिक वे से स्टार्ट की गई थी 1977 में डिस्ट्रिक्ट सोलन में। 1977 में डिस्ट्रिक्ट सोलन में ये स्टार्ट की गई थी। और देखो Indo Dutch mushroom development project जो है वो पालमपुर में चल रहा है। ये लॉन्च किया गया था 1985 में। इसमें है क्या, इसमें डच की टेक्नोलॉजी से जो है वो मशरूम उगाने के बारे में बताया जाएगा और ये 1992 से ऑपरेशनल है, ये भी आप याद रखिए। तो ये वैरायटी हमने एक जानी, हाइब्रिड फोर हाइब्रिड फोर जो है इसकी वैरायटी है। और सोलन को जो है वो मशरूम मशरूम सिटी भी कहते हैं, ये तो आपको पता होगा ही। तो ये बेसिक बेसिक जानकारी हमने मशरूम के बारे में भी जानी। ये चीज़ें आप यहाँ से याद रखिए, exam पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पॉर्टेंट है। बाकी जो आपके लिए आज का क्वेश्चन है वो है how many soil testing laboratory presently working in HIMACHAL PRADESH। तो वर्तमान में HIMACHAL PRADESH में कितने मिट्टी प्रशिक्षण प्रयोगशालाएं काम कर रही हैं, ये आप कमेंट करके बताइए। ये कमेंट करके बताना कि कितनी वर्किंग कर रही हैं और कहाँ कहाँ पर नहीं है, ये कमेंट करके बताइए। So that's all for today, thank you for watching the video.